क्या kisan andolan खत्म हो जाएगा? अभी आप लोग देख रहे होंगे कि किसानों के नेता और सरकार के बीच बातचीत जारी है। kisan bill जो आया है उसके ऊपर और आंदोलन चल रहे हैं किसानों का। देखिए, किसानों के पक्ष में जो भी कुछ हुआ है या फिर जो भी बिल है, अगर उसमें कहीं कोई खामियां हैं तो उसे सुधारना चाहिए। लेकिन अगर सरकार इसे मान भी लेती है कि हाँ चलो msp पे हम लिख के भी दे देते हैं कि आ, किसान मान जाए, चूँकि सबसे पहले msp पे ही जो आ, था चोंचला कि इसी पे दिक्कत है और इसी पे कन्फ्यूजन था कि msp हटा दी गई है, minimum support price जो है किसानों का वो हटा दिया गया है। लेकिन सरकार बार बार ये कह रही है कि msp हम नहीं हटाए हैं, नहीं हटाए हैं, msp है ही। लेकिन क-, किसान जो है, किसान नेता जो है आ, खासकर वो मानने को तैयार नहीं कि msp हटा दी गई है या नहीं है। लेकिन सरकार जो है, कृषि मंत्रालय जो है, वो लगातार कह रही है कि msp बरकरार है, मंडी सिस्टम जो है आपका बरकरार है, लेकिन फिर भी किसान मानने को तैयार नहीं है। अभी जो बैठक जारी है, किसानों मतलब किसानों के नेता जो सो कॉल्ड किसानों के नेता कहे जाते हैं, हालांकि वो किसानों के हित में कभी सोचते नहीं हैं। अगर सोचे होते तो सत्तर सालों में बहुत सारे बिल ऐसे बनवा दिए होते सरकार के छाती पर चढ़ के, जिससे किसानों का भला हो जाता। लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण जो किसान नेता जो कहलाते हैं सो कॉल्ड, ये लोग सिर्फ फरारी और लैम्बोर्गिनी या स्कोडा जैसी गाड़ियों में घूमने के लिए बने हैं, किसानों के लिए नहीं बने हैं। क्योंकि अगर ये किसानों के लिए होते तो सब बहुत पहले ही ये इस तरीके के जो kisan bill हैं वो आ जाते, सरकारों के छाती पर चढ़ के ये बनवा देते, लेकिन इन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। अब जबकि एक बिल आया है जिसमें ये कहा जा रहा है कि प्राइवेट सेक्टर अगर इसमें आता है तो शायद किसानों का आमदनी जो है वो बढ़ेगा, लेकिन इस पर भी किसान नेता जो हैं, क्योंकि उनकी आमदनी किसानों से नहीं चलती है, उनकी आमदनी जो चलती है उन बिचौलियों से चलती है, जो बिचौलिए जो है किसान की फसल को खरीद के दो रुपये में पाँच रुपये में फसल को खरीद के मंडियों में बेचते हैं, पंद्रह रुपये बीस रुपये दर से बेचते हैं, तो उन लोगों से चलती है, क्योंकि पैसा तो उन लोगों से आता है, किसानों से इनको पैसा थोड़ी आता है। तो किसके एवज में बोलेंगे? किसानों के एवज में बोलेंगे या बिचौलियों के एवज में बोलेंगे? बिचौलियों के एवज में बोलेंगे। किसान सिर्फ मुखौटा होता है। जो आपको दिल्ली बॉर्डर पे, हरियाणा बॉर्डर पे आपको नजर आ रहा है, वो किसान जो है सिर्फ मुखौटा है। एक्चुअल में जो किसान नेता हैं वो बात कर रहे हैं बिचौलियों की, जो बीच में जो मीडिएटर दलाल जो होता है, जो किसान के खेत से फसल दस रुपये में खरीदा और मार्केट में आते आते बीस रुपये में बेचा और हमारे आपके घर पहुंचते पहुंचते वो तीस रुपये में हो जाता है। तो किसान नेता उनके आ, लिए बोलते हैं। तो अभी जो बातचीत चल रही है सरकार और किसान नेताओं के बीच, अगर उसमें कुछ सकारात्मक चीज़ें भी निकलती है, कि सरकार मान भी जाती है कि चलो भाई हाँ आपकी तरफ से मैंने ये ये कर दिया, फिर भी ये आंदोलन बंद नहीं होगा, इस बात को आप समझ लीजिए, क्योंकि वाकई में ये kisan andolan है ही नहीं। अगर सचमुच में ये kisan andolan होता तो इस kisan andolan में khalistan नहीं एंट्री लेता। अगर सचमुच में ये kisan andolan होता तो इसमें शाहीन बाग का बिरयानी नहीं एंट्री लेता। अगर सचमुच ये kisan andolan होता तो khalistani जो सेपरेटिस्ट हैं, जो कनाडा में बैठ के चाहते हैं कि भारत से Punjab को अलग कर दें, khalistan मूवमेंट आप लोग जानते होंगे कि khalistan कैसे khalistan का एक मांग रखा गया। भिंडरवाला अभी उसका जो है भिंडरवाला है सबसे बड़ा नेता, हालांकि उसको अब ये लोग संत की उपाधि दे चुके हैं, तो वो चाहता है कि Punjab को कैसे khalistan बना के अलग कर दिया जाए। और khalistan मूवमेंट आज का नहीं है, ये देश आज़ाद से पहले का khalistan मूवमेंट है। और khalistan मूवमेंट का बात आप इसलिए समझिए कि हिंदुओं में जो एक मेजोरिटी है, जो सिख जो है वो काफ़ी स्ट्रांग है, और Punjab में खासकर ये खेती बाड़ी के लोग होते हैं तो ये स्ट्रांग है। तो khalistan मूवमेंट के नाम पे कैसे हिंदुओं को और डाइवर्ट किया जाए, हिंदुओं को और काटा जाए, ये khalistan मूवमेंट है। आप khalistan मूवमेंट को जरा पीछे जाके पढ़िएगा तो इस kisan andolan में khalistan का एंट्री कहाँ से आ गया। हम भी बात करते हैं किसान के लिए, हम भी चाहते हैं कि अगर इस बिल में कहीं भी कोई गलती हो जिससे किसान को नुकसान हो तो बिल्कुल इस बिल को संशोधन किया जाए, बिल्कुल इस बिल में बदलाव किया जाए। लेकिन बात आप इससे समझिए कि बात msp से चली थी कि msp नहीं है, msp को ख़त्म कर दिया गया है और msp को बरकरार रखना चाहिए, क्योंकि पहले बिचौलियों को लगा कि msp अगर ख़त्म कर देगा, कर दिया जाएगा तो मंडी सिस्टम खत्म हो जाएगा, और जब मंडी सिस्टम खत्म हो जाएगा तो बिचौलियों के हाथ में पैसा कहाँ से आएगा। जो बिचौलियों स्कोडा, बीएमडब्ल्यू जैसे कारों में चलते हैं Punjab के अंदर, और हम लोग सोचते हैं कि Punjab का किसान सुखी संपन्न है क्योंकि वो बीएमडब्ल्यू से चलता है। जी नहीं, Punjab का किसान सुखी संपन्न नहीं है। जो एक्चुअल जो किसान है, जो ग्रास रूट पे काम करता है, जो खेत से अनाज उगाता है, वो सुखी संपन्न नहीं है। सुखी संपन्न कौन है? जो बिचौलिए हैं। और सुखी संपन्न कौन है? जो बिचौलियों से कमीशन मारते हैं किसान नेता, जो अपने आप को सो कॉल्ड किसान नेता कहते हैं, ये लोग हैं। और Punjab के अंदर आप लोग देखिए अकाली दल, अकाली दल के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका बिचौलियों से ही चलता है, कमीशन वाइज ही चलता है उनका सरकार। तो ये जो kisan andolan है Punjab से शुरू हुआ, haryana. और मैं आपको एक बात बता दूं कि लगभग पचास हजार के आसपास जो है वहाँ पे सरकारी रजिस्टर्ड बिचौलिए हैं, मतलब अढ़ाती जो कहते हैं जहाँ पे किसान जाके माल बेचते हैं, पचास हजार लगभग रजिस्टर्ड है।
वहाँ पे जब आप समझ लीजिए पचास हज़ार सिर्फ Punjab में रजिस्टर्ड है और इलीगल तरीके से अढ़ाती कितने होंगे Punjab में, तो जरा सोचिए कि कितने लोगों के पिछवाड़े में आग लग गया है इस kisan bill के बिल को लेकर। तो इसीलिए ये kisan andolan जो है आपको दिल्ली बॉर्डर, haryana बॉर्डर यहाँ पे दिख रहा है। मैं फिर से एक बार कहता हूँ कि किसानों के विरोध में नहीं हूँ, मैं किसानों के खिलाफ नहीं हूँ। अगर उनके हित में कुछ भी हो तो वो अच्छा है। अगर इस बिल में कहीं से भी कोई गलती है, सरकार ने कोई गलती कर दी है इस बिल के अंदर जिससे किसानों को कहीं से कोई दिक्कत होता हो, तो बिल्कुल इस बिल को बदलना चाहिए। लेकिन अब बात देखिए कि msp से शुरू हुआ था Punjab में, msp से शुरू हुआ था कि ये msp खत्म कर दिया गया। दिल्ली और haryana बॉर्डर आते आते क्या हो गया कि तीनों कानूनों को खत्म कर, रद्द कर कीजिए। आप देखिए कि किस तरीके से कैसे कहा जा रहा है कि आप टीवी पे देखिएगा, लोग कह रहे हैं कि नहीं अब तीनों कानूनों को खत्म कर दो, काला कानून को खत्म कर दो। क्यों भाई? मतलब कानून, जो भी कानून बने हैं इसमें apmc act में, मतलब एक भी क्लॉज आपके लिए नहीं है अच्छा है। ऐसा कैसे हो सकता है कि सरकार आंख मूंद के पूरा का पूरा बिल बना दिया गया हो? ऐसा तो नहीं हो सकता है। बहुत सारे लोगों ने सपोर्ट किया। और आप haryana के अंदर चले जाइए, haryana के उस इलाके में चले जाइए जहां पे बिग बास्केट और रिलायंस फ्रेश जैसी ऐसी कंपनियां जो हैं किसानों से माल खरीदती है। कहने का मतलब जो बैगन उगाते हैं, फूलगोभी उगाते हैं, मतलब सब्जियां उगाते हैं इस तरीके से, वहाँ पे मैंने देखा और मैंने ये एनडीटीवी पे देखा, किसी और दूसरे चैनल पे नहीं देखा। आप कहेंगे कि मोदी वाले चैनल पे आप लोगों ने देख लिया, तो मैंने एनडीटीवी पे देखा कि वहाँ पे जो किसान भाई हैं वो अपना सब्जी डेली लाते हैं वहाँ पे खेतों से तोड़ के, और बिग बास्केट और रिलायंस फ्रेश जैसी कंपनियां वहाँ पे स्टोर खोली हुई है और बाकायदा वहाँ पे आप स्टोर पे अपने सब्जियों को रखें, वहाँ से पूरा मतलब एक प्रोसेस होता है उनका, सेफ्टी चेक होता है, जो भी होता है वो लोग करते हैं, और आपका वहीं पे आपका वजन हो जाता है, तौल दिया जाता है आप सब्जियों को, वहीं पे नगद आपको पैसा दे दिया जाता है। जैसे सुधा डेयरी जो होता है बिहार के अंदर, आप लोग जानते होंगे कि अगर आप किसान हैं और या दूध उत्पादक हैं तो अपने दूध को सेंटर पे ले जाइए, वहाँ से सुधा डेयरी कलेक्ट करती है, आपको महीने में पैसा दे देती है। उसी तरीके से बिग बास्केट और रिलायंस जैसी कंपनियां जो है haryana के अंदर कुछ जगहों पे की है। तो जरा सोचिए कि अगर इस जो किसान जो है और किसी सेक्टर में अगर प्राइवेट सेक्टर थोड़ा सा इनबिल्ट होता है तो किसानों को कितना ज़्यादा फायदा होता है, क्योंकि वहाँ पे कोई बिचौलिया नहीं है कि आपका बैगन जो है पाँच रुपये खरीदा, मंडी में जाके दस रुपये बेच दिया और हम जाके उससे पंद्रह रुपये खरीदा है। वहाँ पे डायरेक्ट कंपनियां आपको दस रुपये दे रही है, किसान वहाँ पे बेच रहे हैं। तो वो किसान इस बिल से आ, इस बिल का विरोध नहीं कर रहे हैं, वो किसान इस बिल से संतुष्ट हैं। वो जानते हैं कि आज रिलायंस फ्रेश और बिग बास्केट जैसी कंपनियां उनके यहाँ आई है, उनके गांव में आई है और दो स्टोर खोली है, और उस दो स्टोर से ना जाने कितने किसान वहाँ पे सुखी है सब्जियां बेच के। सिर्फ ये मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ सब्जियों के लिए, ये अनाज की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ सब्जियों की बात कर रहा हूँ। तो जरा सोचिए, जब इस किसान जो भी कृषि सेक्टर है अगर उसमें प्राइवेट सेक्टर का थोड़ा सा भी इनबिल्ट होता है तो कितना ज़्यादा अच्छा होगा किसानों के लिए। किसान को अगर बिग बास्केट अगर पाँच रुपये के दर से दे रही है और वहीं रिलायंस फ्रेश अगर उनको छः रुपये सात रुपये के दर से दे रही है तो वो स्वतंत्र है रिलायंस को बेचने के लिए। ऐसा तो भी है कि रिलायंस आपको बिग बास्केट को ही बेचना पड़ेगा, ऐसा तो नहीं है। एक झूठ ये कहा जा रहा है कि प्राइवेट कंपनियां जो है अंबानी अडानी, मतलब देखिए इन लोगों का कोई भी चीज़ होगा ना तो उसमें अंबानी अडा अडानी को जोड़ना जरूरी है। भले ही अंबानी अडानी किसी कांग्रेस को सपोर्ट करे चाहे ना करे, या बीजेपी को सपोर्ट करे या ना करे, लेकिन अंबानी अडानी का नाम लेना जरूरी है, क्योंकि ये थोड़ा सा बन जाता है, अच्छा लगता है अंबानी अडानी बोलने में। तो लोग कह रहे हैं कि आपके जो ज़मीन है यानी कि किसान के जो ज़मीन है वो अंबानी और अडानी ले लेंगे। कहाँ से ले लेंगे भाई अंबानी अडानी? इस बिल के अंदर साफ लिख दिया गया है कि किसानों के ज़मीन को खरीद बिक्री नहीं किया जाएगा। जो कोई भी कंपनियां जो हैं अगर किसान के ज़मीन पे खेती करेंगे, किसान के ज़मीन पे फसल उपजाएंगे, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो कंपनियां किसान के ज़मीन का हकदार हो गए हैं, मतलब वो ज़मीन ले लिए हैं। इस बिल में साफ लिख दिया गया है कि किसी भी तरीके से किसान के ज़मीन को नहीं लिया जा सकता है। सिर्फ जो एग्रीमेंट होगा वो फसल के हो, फसल का होगा कि आप एक साल में या दो साल का एग्रीमेंट करें और उस खेत पे आप कितना फसल उपजाइएगा उसके हकदार हैं कंपनियां। दूसरी बात इसमें यह भी है कि किसान ये तय कर सकते हैं कि उस फसल के अंदर उनका कितना शेयर होगा। अगर किसान ये तय करें कि नहीं भाई मुझे थोड़ा पैसा कम चाहिए अपने जमीन जमीन का, लेकिन हम इस फसल के अंदर तीस परसेंट का भागीदारी है, तो वो तीस परसेंट का भागीदारी रहेंगे। अगर वो कहते नहीं हम हैं बीस परसेंट का भागीदारी बनाओ इस फसल के अंदर, जो भी पैदावार होगा, लेकिन हमें थोड़ा सा पैसा ज़्यादा दे दो, मेरे ज़मीन का रेंट ज़्यादा दे दो, वो पूरा डॉक्यूमेंट बनेगा, वो रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट बनेगा और वो वो बाकायदा एक बॉन्डिंग बनेगा, एक एग्रीमेंट बनेगा कंपनी और किसान के बीच, ना कि बिचौलियों के बीच। वो डायरेक्ट कंपनी और किसान के बीच एग्रीमेंट बनेगा। तो ऐसे में पैसा भी नहीं रो, रोका जा सकता है। अगर पैसा रोका जा सकता है तो किसान स्वतंत्र है कोर्ट केस करने के लिए। और जब कंपनी पे कोर्ट केस होगा किसी भी कंपनी पे, तो कंपनी चाहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम जल्दी से जल्दी निपटारा कर लें, क्योंकि अगर एक कंपनी के ऊपर केस होता है तो किसान और उनको होगा कि दूसरी जगह पे उनको ज़मीन नहीं दे फसल उपजाने के लिए। तो ऐसे में कंपनी सोचेगी कि हम कितना जल्दी जो है इसका निपटारा कर लें। तो इस तरीके को आप समझिए।
तो ये चीज़ें जो हैं, ये सारी चीज़ें इस बिल के अंदर हैं। मैं फिर भी कह रहा हूं कि अगर कोई भी ऐसी चीज़ें हैं इस बिल के अंदर तो उसे फौरन बदलना चाहिए, किसान के हित में करना चाहिए। किसान चूंकि अभी भी कृषि है तो भारत है, और भारत वैसे भी कृषि प्रधान देश है, सिर्फ हम इसे कृषि प्रधान देश बना दिए हैं कहने को है, लेकिन एक्चुअल में जो किसान है उसकी हालत देखिए आप क्या है। इस देश में सबसे लंबे समय तक अगर कोई कृषि मंत्रालय का भार संभाला है, यानी कि सेंट्रल में अगर कोई कृषि मंत्री रहा है तो वो है शरद पवार, एनसीपी के मुखिया। एनसीपी जो है अभी उनकी आगामी सरकार चल रही है मुंबई के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर। तो शरद पवार सबसे ज़्यादा टर्म तक वो मतलब कृषि मंत्रालय में रहे हैं और कृषि मंत्रालय को देखें। लेकिन जब आंकड़ा उठा के देख लीजिए, उन्हीं के इलाके महाराष्ट्र में किसान ज़्यादा सुसाइड करते हैं। आखिर क्या कारण है, इस बात को समझिए। जो मंत्री अपने इलाके में कृषि को ठीक ना कर सका हो, वो आज kisan andolan और इस कृषि बिल पे अगर वो आपको लेक्चर दे रहा हो तो इसको आप समझिए। सबसे लंबा समय तक वो कृषि मंत्रालय संभाले इस देश में, और कैसे कृषि से पैसा उन्होंने बनाया है, इस बात को आप समझिए। तो ये जो kisan andolan जो पूरा का पूरा है, ऐसा नहीं है कि kisan andolan इसमें किसान नहीं आए हैं दिल्ली और हरियाणा बॉर्डर पे, लेकिन किसान सिर्फ मुखौटा है, इस बात को आप समझ लीजिए। तो आगे देखिए कि सरकार और किसान के बीच सो कॉल्ड किसान नेता जो हैं उनके बीच जो बातें बातचीत हो रही है उसमें क्या निकलता है। लेकिन एक बात आप समझ लीजिए कि ये आंदोलन इतना जल्दी खत्म नहीं होगा, क्योंकि ये किसान एक्चुअल में kisan andolan है ही नहीं। इसके अंदर क्या क्या आगे है आप लोग तो देख लीजिए। तो इस बात को आप नज़र बनाए रखिए, आगे जैसे भी जो भी होगा हम आपको अपडेट करेंगे। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।